नमस्कार, स्वागत है आपका Jansatya News में और आपके साथ में हूँ फरहा सिद्दीकी। हम इस वक्त मौजूद हैं Akshardham पर। हालांकि आज यहाँ पर जिस तरह से सन्नाटा है, ऐसा सन्नाटा शायद पहले कभी देखने को नहीं मिला होगा, क्योंकि आज संडे है और आज यहाँ पर इतनी ज़्यादा भीड़ होती है। लोग अपने घरों से बाहर निकलते हैं, Akshardham मंदिर घूमने के लिए आते हैं, ये यहाँ पर मॉल है, ये देखने के लिए आते हैं, लेकिन आज पूरी तरह से सन्नाटा है क्योंकि janta curfew आज जिसका पालन जनता बखूबी कर रही है। आप मेरे पीछे देख सकते हैं, रोड पूरी तरह से आपको खाली नजर आएगा। अमूमन अगर हम इस रोड की बात करें तो काफ़ी भीड़ यहाँ पर रहती है, इतनी भीड़ के लोगों को जाम का भी सामना करना पड़ता है, लेकिन आज पूरी तरह से साफ सुथरी रोड यहाँ पर देखी जा सकती है। सन्नाटा चारों तरफ, यानी janata curfew का पालन यहाँ पर जनता खूब कर रही है। आपको इधर का अगर मैं नज़ारा दिखाऊं तो यहाँ पर भी पूरी तरह से सन्नाटा है। आप देखिए, नेक्सा का ये शोरूम है, अमूमन यहाँ पर लोगों की भीड़ होती है, लेकिन आज यहाँ पर कोई भी नज़र नहीं आ रहा। इसके अलावा अगर हम बात करें तो ये मॉल हम आपको दिखाते हैं, पार्श्वनाथ मॉल, यहाँ पर लोग खूब आते हैं। संडे के दिन तो काफ़ी भीड़ यहाँ पर होती है, लेकिन आज पूरी तरह से सन्नाटा, यानी कोई भी आज अपने घर से निकलने के लिए तैयार नहीं है। जिस तरह से corona virus दुनिया भर में महामारी का रूप ले चुका है, एक के बाद एक मौतों का सिलसिला इससे बढ़ता जा रहा है। दस हज़ार से ज़्यादा लोगों की अब तक मौत हो चुकी है। भारत में इसने जिस तरह से दस्तक दी है और एक के बाद एक मामले इसके बढ़ते नजर आ रहे हैं। अब तक जो आंकड़ा है वो काफ़ी ऊपर पहुंच गया है। उस पर लगाम लगाने के लिए ये कदम उठाया गया है। खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जनता से अपील की थी कि आज यानी 22 मार्च को janta curfew लगाया जाए, लोग अपने घरों से बाहर ना निकले और ज़्यादा से ज़्यादा इसका पालन करके corona जैसी गंभीर बीमारी से बचा जा सकता है। क्योंकि अगर हम इसकी दवाइयों की बात करें तो कोई अभी ऐसी दवाई इसकी नहीं है। यही इसका एक बेहतर इलाज है कि लोग ज़्यादा से ज़्यादा अपने घरों में रहें, घरों से बाहर ना निकलें। घरों से बाहर जब लोग नहीं निकलेंगे तो ये वायरस आप पर अटैक नहीं कर पाएगा और ऐसे हम जो corona virus के बढ़ते मामले हैं उन पर लगाम लगा सकते हैं। चारों तरफ आज सन्नाटा ही सन्नाटा नजर आ रहा है। आज मेट्रो भी पूरी तरह से बंद है। पब्लिक ट्रांसपोर्ट की अगर हम बात करें, बसेस की हम बात करें तो बसेस भी आज कमोबेश कोई कोई देखने को मिल रही है, क्योंकि पूरी तरह से सब कुछ बंद आज है। तमाम दुकानें, तमाम बाजार, सारे मॉल, मेट्रो, बसेस की सुविधा, हालांकि कुछ इमरजेंसी सुविधा है, एम्बुलेंस की अगर हम बात करें वो इक्का दुक्का नज़र आ रही हैं सड़कों पर, क्योंकि ये साफ कहा गया था कि अगर बहुत ज़रूरी ना हो तो अपने घरों से बाहर ना निकले। बाकायदा लोग उसका पालन भी कर रहे हैं, यानी लोगों का जो आज का दिन था वो बहुत घूमने फिरने वाला था, क्योंकि संडे था, सभी की छुट्टी होती है। आज लोग अपनी फैमिली के साथ बाहर निकलते हैं, मौज मस्ती करते हैं, लेकिन आज लोगों ने प्रधानमंत्री की अपील का पूरी तरह से पालन किया है और करना भी चाहिए था, क्योंकि corona जैसी अगर ख़तरनाक बीमारी से हमें लड़ना है तो उसके लिए कुछ ना कुछ तो करना होगा, कोई ना कोई कदम तो उठाना होगा। आज लोगों ने साबित कर दिया है कि इस गंभीर बीमारी से वो लड़ सकते हैं। घर में बैठकर इस बीमारी को आराम से आप दूर भगा सकते हैं, घर से बाहर ही नहीं निकलेंगे तो ये बीमारी आपको घेरेगी नहीं। और आज पूरी तरह से janta curfew का पालन किया जा रहा है। चारों तरफ सन्नाटा ही सन्नाटा नजर आ रहा है। आपको मैं दिखा रही हूँ, ये वो रास्ता है जहाँ पर बहुत ज़्यादा भीड़ होती है हमेशा, और आज संडे के दिन तो और ज़्यादा होनी चाहिए थी, लेकिन ऐसा नहीं है। इक्का दुक्का व्हीकल्स ही रोड पर नज़र आ रहे हैं, वो भी शायद वो लोग होंगे जिन्हें बहुत ज़्यादा ज़रूरी था घरों से बाहर निकलना, इसलिए शायद वो लोग अपने घरों से बाहर निकले। तो आपसे भी हमारी यही अपील है Jansatya News की तरफ से कि corona virus को अगर भगाना है, इसको हराना है, तो आप ज़्यादा से ज़्यादा अपने घरों में रहिए। ऑफिस का काम भी आप अपने घर से बैठकर कर सकते हैं, इसलिए अपने घरों से बाहर ना निकले और इस गंभीर बीमारी को ऐसे आप दूर भगा सकते हैं। तो हमारी आपसे यही अपील है कि corona जैसी खतरनाक बीमारी से अगर आपको लड़ना है तो आपको अपने घरों में रहना होगा, भले ही आप ऑफिस का काम अपने घरों से करें। तो Jansatya News के लिए फरहा सिद्दीकी, दिल्ली।